कल शिब रात्री का पर्व था जिसमें जगे जगे पर शिब मंद्रों को सजाए गया था साथ ही कई स्थानों पर जहांकिया भी सजाए गई थी लेकिन शाम होते होते अराजकता फैलाने के उदेश से एक यूवक ने शराव के नशी में सीपरी में एक बर्फ से बने शिबलिंग को तोड़ दिया मामला जहासी के सीपरी बजार थाना शेत्र का है जहाई एक बिक्की पठान नाम के यूवक पर अराजक का फैलाने का आरोग सीप्री के लोगों द्वारा लगाये गया है दरसल सीप्री बजारधारा शेतर इसित नात की कोठी के पास महाशिबरात्री पर्व पर भववान भोरेनात की जहांकी सजाई गई थी यहाँ पूजन के लिए बर्फ के शिबलिंग को बनाये गया था जो आकरशन का मुख केंदुर था लेकिन शिबरात्री को एक अराजक तत्व द्वारा इस शिबलिंग को तोड़ दिया गया जब महिलाओं ने इसका ब्रोध किया तो महिलाओं को गाली गलोज कर धमकाते हुए भाग गया जिसकी शिकायच शेत्रवासियों ने सीप्री थाना में की उन्होंने बताया कि रात करीब साड़े दस बचिये नात की कोठी में रहने बाला बिक्की बहां आया और बर्फ के बने शिबलिंग में लात मार कर उसे इग्रा कर शतिग्रस्त कर दिया जब महिलाओं ने इसका ब्रोध किया तो बहे सभी को गाली गलोज कर जाम से माने की धमकी दे कर भाग गया इस गटना के बाद सभी आक्रोशित लोग सुबाद हना सीप्री बजवार पहुंचे और लि तो हम लोग न उसको ठाके रखा उसकी घर पर भी गाले सिकात भी की उनकी मम्मी मेरे से बोली कि इसी कापी देखा नुक्स पुलिस को सूचना दीती पुलिस दो तेने बार आई भी है काफी टाइम तक भी रही वहां मंगर धूड़ा वो नहीं मिला किसी वो शंकर भगवान को गिरा दिया रात की टेम किते बजेगी बात है वो दस बजेगी बात है वो भी ने उपेले उठाया और फिर उसमें फत्तर मारे फिर वो उसने लाज से कुछली नियाचे पटक पटक के और उसने देखा भी था पुलिस बारन ने घर में वो करी थी भाग भी आता रहा है भाग भी आता वो लाट की कोठी के सामने वहले के कुछ जवान युकों ने शंकर भगवान जी की बरफ की पिंडी बिनाई और शाम को साथ बजे अंधेरा हो गया लोग भाग जो है अपने अपने घरों में चले गए साड़े नो बजे के आसपास एक लड़का जोगी बावी पठान है मुसल्मान वो आया उसने मूर्ती को पहले तो टेबल बे गिराया जब तक मैं वहाँ पहुंचू उसने मूर्ती को ठकेल के जमीन की उपर फिर दी उसके बाद विज़ज़़र हो गया फिर दुबारा आया शंकर ज्यासी से राहुल अपा है कि बोड़